नमस्ते यह पराबदा मजामा गुजरात के लोगप्रिय मुख्यमंत्री मुरुदू एवं मक्कम स्री भुपेंद्रम स्री आर पाटील गुजरात सरकार के मंत्री बाई जगदिश पंचाल इसी धर्ती के संतान स्री किर्ती सी भागेला स्री गजेंद्र सी परमार सांसद्गान सी परवत भाई परत सी डाभी दिनेज भाई अनावडिया मनाज देडी के चेर्मेन उर्जावान मेरे साथी भाई शंकर जोदरी अन्य मानुभाव बहनो और भाईयो मान नरेश्वरी और मां अम्बाजी की इस पावन धर्ती को मैं शत शत नमन करता हूँ आप सभी को भी मेरा प्रणाम शायत जीवन में पहली बार ऐसा अउसर आया होगा कि एक साथ देड़ दो लाक माताए बहने आज मुझे यहां आशिरवाद दे रही है हम सब को आशिरवाद दे रही है और जब आप ओवारना ले रही थी तब मैं अपने मन के भाव को रोक नहीं पाता था आपके आशिरवाद माजगदंबा की भूमी की माताओं के आशिरवाद मेरे लिए एक अनमोल आशिरवाद है अनमोल शक्ती का केंद्र है अनमोल उर्जा का केंद्र है मैं बनास की सभी माताओं बहनों को आदर पुर्वक नमन करता हूँ भावी और बहनों बिते एक दो घंटे में मैं यहां अलग-अलग जगों पर गया हूँ देरी सेक्टर से जुड़ी सरकारी योजनाओं की लावारती पशुपालग मेहनों से भी मेरी बड़ी विस्तार से बात्चित हुई है यह जो नया संकुल बना है पोटेटो प्रोसिंग प्लांट है वहाँ भी विजीट करने का अवसर मुझे मिला इस पूरे समय के दोरान जो कुछ भी मैंने देखा जो चर्चा हुई जो जानकारिया मुझे दी गई है उससे मैं बहुत ही प्रभावित हूँ और मैं डेरी के सभी साथियों को और आप सब को रदय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ भारत में गाउं की अर्थे बवस्ताओं को माताओं बहनों के सथक्ति करण को कैसे बल दिया जा सकता है कोपरेटिव उम्भूमेंट यानि सहकार कैसे आत्म निर्भर भारत के अभियान को ताकत दे सकता है इस सब कुछ यहां प्रत्यक्ष अनुभव किया जा सकता है कुछ मैने पहले मुझे अपने संसद्य खेत्र वारणसी में बनास कासी संकुल का सिलान्यास करने का आउसर मिला था मैं बनास डेरी का रदैस से आभार व्यक्त करता हूँ कि काशी के मेरे खेत्र में आकर के भी वहां के किसानों की सेवा करने का पशुपालकों की सेवा करने का गुजरात की धर्ती से बनास डेरी ने संकल्प किया और अब मुर्त रूप दिया जा रहा है मैं इसके लिए काशी के साउसत के नाते मैं आप सब का करज़दार हूँ मैं आप सब का रणी हूँ और इसलिए मैं विशेश हुप से बनास देरी को रिदय से धन्यवाद करता हूँ आज यहां बनास देरी संकुल के लोकारपन का कायरकम का हिस्ता बन कर मेरी खुशी अनेग गुना बढ़ गई है भाई और भेनों आज यहां जो भी लोकारपन और सिलान्यास किये गए है वो हमारी पारंपारिक ताकत के से बविश्च के निर्माण के उत्तम उदारण है बनास देरी संकुल चीज और वेप्लांट यह सभी तो डेरी सेक्टर के विस्तार से अहम है ही बनास देरी ने यह भी सिद्ध किया है कि स्थानिय किसानों की आई बढाने के लिए दूसरे संसाधनों का भी उप्योग किया जा सकता है अब बताइए आलू और दूत का कोई लेना देना है क्या कोई मिल जुल है क्या लेकिन बनास देरी ने यह रिस्ता भी जोड दिया दूत, छाट, दही, पनीर, आइसक्रीम के साथ ही आलू टिकी, आलू बेज, फ्रेंच फ्राइज, हैस ब्राउन, बर्गर पेटीज, जैसे उत्पादों को भी बनास देरी ने किसानों का सामर्थ बना दिया है। यह भारत के लोकल को ग्लोबल बनाने की दिशा में भी एक अच्छा कदम है। साथियों, बनास काठा जैसे कम बर्षा वाले जीले की ताकत, कांकरेज गाय, मैसानी भैस और यहां के आलू से कैसे किसानों की तकदीर बदल सकती है, यह मॉडल आज बनास काठा में हम देख सकते हैं। बनास देरी तो किसानों को आलू का उत्तम बीज भी उपलब्द कराती हैं, और आलू के बहतर दाम भी देती हैं। इससे आलू किसानों की करोलो रुपिये कमाई का एक नया ख्षेत्र खुल गया है। और यह सिर्फ आलू तक सिमित नहीं हैं। मैंने लगातार स्वीट रिवलुशन की बात की है। सहथ से किसानों को अतिरिक्त आयच से जोड़ने का आहवान किया है। इसको भी बनाज डेरी ने पूरी गंबीरता से अपनाया है। मुझे ये जानकर भी अच्छा लगा कि बनाज काठा की एक और ताकर यहां के मुंग फली और सरसों को लेकर भी डेरी ने बड़ी शांदार योजना बनाई है। खाद्य तेल में आत्मंदिर भरता के लिए जो अभियान सरकाल चला रही है। उसको बल देने के लिए आपकी संस्ता तेल संयत्र भी लगा रही है। ये तिलहन किसानों के लिए बहुत बड़ा पोटसान है। भाई और बेनों, आज यहाँ एक बायो सिएंजी प्लांट का लोकारपन किया गया है। और चार गोबर ग्लैस प्लांट का शलान्या सुबा है। ऐसे अनेक प्लांट बनाज डेरी देश भर में लगाने जा रही है। यह कचरे से कंचन के सरकार के अभियान को मदद करने वाले हैं। इससे पसुपालों को को गोबर का भी पैसा मिल रहा है। तीसरा गोबर से बायो सियेंजी और बिजली जैसे उत्पात तयार हो रहे हैं और चोथा इस पूरी प्रक्रिया में जो जैविक खाद मिलता है उससे किसानों को बहुत मदद मिलेगी और हमारी धर्ती मा को बचाने में भी हम एक कदम आगे बढ़ेंगे इस प्रकार के प्रयास जब बनास देरी के माध्यम से पुरे देश्ट में पहुँचेंगे तो निश्चित रुप से हमारी ग्रामिन अर्थे बवस्ता मजबूत होगी गाउं मजबूत होंगे हमारी बहने बेटियां सतक्त होगी साथियों गुजरात आज सफलता की जिस उंचाई पर है विकास की जिस उंचाई पर है वो हर गुजराती को गर्व से भर देता है इसका अनुभव मैंने कल गांधी नगर के विद्या समिक्षा केंद्र में भी किया गुजरात के बच्चों के बविश्य को हमारी आने वाली पीडियों को सवारने के लिए विद्या समिक्षा केंद्र एक बहुत ताकत बन रहा है हमारी सरकारी प्रात्विक साला उसके लिए इतनी बड़ी टेक्नोलोजी का उप्योग कि ये दुनिया के लिए एक अजूबा है वैसे मैं इस सेक्टर से पहले से जुड़ा रहा हूँ लेकिन गुजरात सरकार के निमंत्रां पर कल मैं विशोष तोर पर गांदी नगर में इसे देखने गया था विद्या समिक्षा केंद्र के काम का जो विस्तार है टेक्नोलोजी का जो बहतरीन इस्तमाल इसमें किया गया है वो देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा हमारे लोक प्रियम मुख्यमंत्री स्री भुपंद्र भाई के नित्रुत्व में ये विद्या समिक्षा केंद्र पूरे देश को दिशा दिखाने वाला सेंटर बन गया है आप सोचिए पहले मुझे एक गंटे के लिए ही वहाँ जाना था लेकिन मैं वहाँ प्यारी चीजों को देखने समझने में ऐसा डूब गया कि एक गंटे का कायरकम मैं दो धाई गंटे तक वहीं चीपका रहा इतना मुझे उसमें रूची बढ़ गई मैंने स्कूल के बच्चों से, सिक्षकों से काफी विस्तार से बाते भी की बहुत से बच्चे अलग-अलग स्थानों से भी जुड़े थे दक्षिन गुजरात, उत्तर गुजरात, कच्च सौराश्ट, आज ये विद्या समिक्षा केंद्र गुजरात के चोवन हजार से जादा स्कूलों से, साड़े चार लाग से जादा सिक्षर और देड़ करोर से जादा विद्यार्थियों की एक जीती, जाक्ती, उर्जा का ताकत का केंद्र मन गया है इस केंद्र को आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, मशिन लर्निंग, बिग डेटा एनालिसीज ऐसी आधुनिक विद्यार्थियों से सुसज्जित किया गया है विद्या समिक्षा केंद्र हर साल पान सो करोर डेटा सेट का विस्ट्रेशन करता है इसमें एसेस्मेंट टेस्ट, सत्र के अंत में परिक्षा, स्कूल की मान नेता बच्चों और सिख्षकों की उपस्तिती से जुड़े कारियों को किया जाता है पूरे प्रदेश के स्कूल में एक तरह का टाइम टेबल, प्रश्ट्रपत्र, चेकिंग इन सब में भी विद्या समिक्षा केंद्र की बड़ी भूमी का है इस सेंटर की वज़े से स्कूलों में बच्चों की उपस्तिती 26 प्रतिशत तक बढ़ गई है शिक्षा के खेत्र में ये आधुनिक केंद्र पूरे देश में बड़े परिवर्तन ला सकता है मैं भारत सरकार के सम्मंदित मंत्रालयों और अधिकारियों से भी कहूंगा कि विद्या समिक्षा केंद्र का अवश्य अध्यन करें विविन राज्यों के सम्मंदित मंत्रालय भी गांधिनगर आए इसकी व्यवस्ता का अध्यन करें विद्या समिक्षा केंद्र जैसा आधुनिक व्यवस्ता का लाफ देश के जितने जादा बच्चों को मिलेगा उतना ही भारत का भविष उजवल बनेगा